Hello friends, welcome back to my channel art factory PD. Friends, आज जो वीडियो आप सबके लिए मैं लेकर आई हूँ वो है silk Painting की। तो कल आपने gutta अप्लाई करना सीखा था, उसमें थे ना बहुत सारे डूज एंड डोंट्स, बहुत सारा अलग तरीके से ये वर्क था, क्योंकि नॉर्मल gutta आउटलाइनर ये नहीं था, ये था water resist. और अगर ये आ गया तो वो gutta लग, चलाना ना कोई मुश्किल बात है ही नहीं, ट्यूब वाले जो आउटलाइनर से हम वर्क करते हैं वो। सो, ये जो है हमने कल किया और आज हम करेंगे उसी में कलरिंग। और कलरिंग किस तरह से करेंगे ये मैं आपको बताऊंगी, क्योंकि मैं हमेशा आपको यही कहती हूँ कि अगर आप बारीक वर्क से सीखेंगे तो आप जल्दी सीख पाएंगे, क्योंकि बड़े पोर्शन पर काम जब हम करते हैं silk कलर के साथ तो बहुत इजीली हो जाता है और वो भी हम करेंगे। लेकिन जो आज है वो डैफोडिल्स ही है, तो वो जो आर्टिकल मैंने बनाया था उसी की है। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, वीडियो को बहुत सारा शेयर कीजिए, कमेंट सेक्शन में पूछिए क्या क्वेरी है आपकी, और मेरे साथ बने रहिए आपके अपने art factory PD चैनल पर।
सो फ्रेंड्स देखिए, जो कल हमने gutta अप्लाई किया था ना वो ड्राई हो चुका है अच्छे से, और उसके बाद हम आज इसमें Painting करेंगे। खैर Painting मैंने साथ ही साथ की थी, और ये है माराबू silk कलर है येलो, और ये इसमें करना है। लेकिन मुझे वो जो इसका इफ़ेक्ट है लास्ट में मैं आपको दिखाऊंगी और फिर मैं बताऊंगी कि क्या डिफरेंस मुझे लगा। सो पूरी वीडियो में मेरे साथ बने रहिएगा, अच्छे से सीखिएगा और अच्छे से समझिएगा, तभी अच्छे से आपको सब चीज़ें क्लियर होंगी। तो जो silk Painting है वो वाटर बेस्ड होती है, तो मैं यहाँ ये पानी अप्लाई कर रही हूँ, जिसकी वजह से जो silk का अपना एक जो इफ़ेक्ट है वो इजीली क्रिएट हो जाता है। जो उसका क्लाउडी इफ़ेक्ट होता है ना silk Painting का, लाइट एंड डार्क का शेडिंग का, वो अपने आप जो है वो इस वजह से क्रिएट हो जाता है। और जो हमारी ये आउटलाइनिंग है वो किस लिए है, वो इसलिए है कि ताकि हमारा कलर, हमारी जो पानी है वो आ, हमारे डिज़ाइन के बाहर ना जाए। तो देखिए ब्रश में डायरेक्टली मैंने कलर लिया है और आप खुद देख रहे हैं, आपको इतना जब वैसे तो डार्क कलर है लेकिन फिर भी ये चीज़ समझ में आ रही होगी कि जो येलोनेस आई है वो किस तरह से अपने आप ही स्प्रेड हो गई है और लाइट डार्क इफ़ेक्ट भी यहाँ दिख रहा है बिल्कुल उसी तरह से। तो ये जो चीज़ है ये बारीक fabric, बारीक डिज़ाइन है सॉरी, और उसकी वजह से जो है आप लोगों को शायद जो है एक बार समझने में दिक्कत हो, लेकिन मैं आपको एंड तक अच्छे से सिखाऊंगी, समझाऊंगी और आपको ये क्लियरली पता भी चलेगा कि क्या डिफरेंस आता है। डायरेक्टली भी करूंगी मैं इसको बिना पानी लगाए तो उसका रिज़ल्ट कैसा है वो भी आप देखिएगा। और पानी लगा के तो आप रिज़ल्ट देख ही रहे हैं कितनी प्यारी जो है इसकी स्प्रेडिंग होती है। मुझे तो सबसे ज़्यादा ना silk painting में जो कलर स्प्रेड होता है ना, बहुत सेटिस्फाइंग लगता है। जैसे मैं और भी वीडियोस देखती हूँ तो उसमें और बहुत अच्छा लगता है मुझे जब वो कलर पानी के साथ स्प्रेड होता है। बिल्कुल वैसे ही हम भी बनाएंगे, बहुत जल्दी बनाएंगे, अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी sarees बनाएंगे और आप कहेंगे जो वो बनाएंगे। और जो ये painting है ये मैं आपको अलग-अलग तरह से सिखाने वाली हूँ। सो ये तो है silk painting नॉर्मली, और अब ये देखिए ये है वाइट कलर। वाइट कलर का भी यहाँ टेक्सचर जो है वो अलग से आपको शो हो रहा होगा, जो येलो के साथ जो नीचे आता आता मिक्स हो जा रहा है येलो में। और ये जो इफ़ेक्ट है ये थोड़ा सा अलग है। सभी टेक्निक, सभी तरीके अलग-अलग होते हैं शेडिंग एंड मर्जिंग के, और वही चीज़ें हैं जिनको हम इम्प्लीमेंट करते हैं और जो मैं आपको सिखाने की कोशिश कर रही हूँ। तो अब आप देख रहे हैं जैसे जैसे वाइट कलर अप्लाई हो रहा है तो येलो है जो वो ऊपर से लाइट और नीचे से डार्क शो हो रहा है, क्योंकि इसमें कोई भी और कलर मुझे जो कस्टमर ने करने से यहाँ मना किया था, वो चाहते थे सिर्फ येलो का टिंट रहे और येलो डार्क में और ऊपर जाते जाते वो लाइट हो जाए। तो वही चीज़ है, आपको यहाँ बहुत अच्छे से ग्रीन में भी येलो कलर शो हो रहा है। यहाँ मैंने थोड़ा सा रेड कलर के साथ ट्राई किया था, रेड प्लस, अ, हमारा येलो। तो ये जो चीज़ है ये कस्टमर को नहीं अच्छा लगा, तो हम डायरेक्टली जो येलो के साथ वाइट को लेकर काम कर रहे हैं और उसी तरह से हमें light dark effect, shadow effect यहाँ पर देना है और उसी के अकॉर्डिंगली हमें अपने प्रोसेस को आगे बढ़ाना है। और ऐसे ही जो है हमारा जो वर्क है ये कंप्लीट होगा। तो अब आप देख रहे हैं जहाँ बारीक लाइनें भी है ना, वहाँ से भी कलर हमारा कहीं पर भी स्प्रेड नहीं हो रहा। इतनी अच्छी पकड़ है इस water resist की, इस गट्टे आउटलाइनर की। तो यही चीज़ें हैं, अगर आपका लगाने का, यूज़ करने का तरीका सही है ना, तो आप, अ, कहीं पर भी कोई दिक्कत नहीं आएगी और कोई भी painting आपकी ख़राब नहीं होगी। तो अगर बेसिक आपका अच्छे से स्टार्ट होगा तो आपका जो रिज़ल्ट है वो हमेशा ही फ़ाइन आएगा। इसीलिए हर वीडियो के चाहे दो पार्ट बने या तीन पार्ट बने, मैं कोशिश यही करती हूँ कि डिटेल आपको सारी मिले।
वाइट कलर को फिर से अप्लाई कर रही हूँ मैं और डेफोडिल्स के ये फ्लावर है, बहुत प्यारे से फ्लावर है, बहुत अच्छा सा इसका जो है रिज़ल्ट हमें दिखने वाला है इसका। जब ये साड़ी पूरी रेडी होगी, बहुत डिफरेंट साड़ी है ये, मैं आपको फाइनल जब ये रेडी होगी ना तब मैं आपको दिखाऊंगी कि इसमें क्या ऐसा डिफरेंस है। जो आमतौर पर हम साड़ीज़ वियर करते हैं ना, वे ये वैसी साड़ी नहीं है, थोड़ा अलग है, थोड़ा हटके है। और इस तरह का जो कॉन्सेप्ट है ना, जो डिफरेंट होता है, यूनिक होता है, मुझे बहुत पसंद आता है, क्योंकि एक तो हैंड पेंटेड है ही अपने आप में यूनिक। अब आप ये कहें कि इसी का कॉपी आप और बना दीजिए तो ऐसा नहीं हो सकता। अगर आप ट्रेस भी करके बना रहे हैं ना तो भी हल्का फुल्का डिफरेंस आता ही है, क्योंकि ये हैंडमेड है, ये मैन मेड है और इसमें हल्का सा डिफरेंस आएगा ही आएगा। हर पीस, हर आर्ट आर्टिकल ना एक दूसरे से यूनिक होता है और silk painting का भी ऐसे ही है, क्योंकि स्प्रेडिंग को हम नहीं डिसाइड करते कि किस साइड में स्प्रेडिंग जाएगी। हम जब कलर को टच करते हैं और वो स्प्रेडिंग किस तरफ जा रही है उसी के अकॉर्डिंगली हम काम करते हैं। तो अब जो ये फ्लावर आपने देखा है ना, ये बिना पानी लगाए मैंने बनाया है और आप इसमें और उसमें डिफरेंस जो है वो देख सकते हैं। तो यही जो डिफरेंस है अलग से जो शो हो रहा है, हमने बिना पानी लगाए जो डायरेक्ट कलर से किया है वो थोड़ा सा डार्क है और पानी लगा के जो किया है वो थोड़ा फ्लोई है। तो अगर आपको फ्लोई ज़्यादा चाहिए तो आप पानी लगा कर कीजिए और अगर आपको डार्क ज़्यादा चाहिए तो डायरेक्ट भी कर सकते हैं, क्योंकि ये कलर भी लिक्विड ही हैं। और इस तरह से जो है हम इसका काम आगे करते चलेंगे और इस तरह से इसी को कंप्लीट करेंगे। तो अब बारी है ग्रीन कलर की। ग्रीन मेरा पैबो का है, माराबू का नहीं है। और ग्रीन भी देखिए मैं डायरेक्ट लगा रही हूँ और अपने आप ऊपर जा रहा है जहाँ ब्रश जा रही है, बिल्कुल वो उसी तरह से हम करने वाले हैं ग्रीन का वाइट और ग्रीन के साथ, ताकि इसमें भी लाइट डार्क इफेक्ट बना रहे और अच्छा लगे। क्योंकि जब ये रिमूवर, ये जो हमारा gutta है ये रिमूव होगा तो उसके बाद हमारा जो रिज़ल्ट हमें दिखाई देगा वही फाइनल होगा। सो इसका तो मैं फाइनल रिज़ल्ट आपको नहीं दिखा सकती क्योंकि ये मैंने आपको दिखा तो दिया है, लेकिन मुझे इस पर थोड़ा सा और तरीके से काम करना है और थोड़ा सा डिफरेंट काइंड ऑफ वर्क करना है। अब मैं इस पर जो है ये गट्टे से वर्क नहीं करूँगी, डायरेक्ट वर्क करूँगी। सो वो चीज़ें तो मैं आपको सिखा चुकी हूँ। मेरी जो वीडियो थी ना, एक एट मीटर के फ्लेयर का मैंने ड्रेस बनाया था वो, और उसके बाद मैंने एक कार्टून करेक्टर्स की साड़ी डाली थी, वो मैंने वो बिना गट्टे के डाली थी। तो फिर मैं बार बार बिना गट्टे के ही अगर मैं ऐसे वीडियो डालूँगी तो फिर आपको भी बोरिंग लगेगा और इंटरेस्ट नहीं रहेगा एक ही चीज़ को बार बार देखने में। तो ये अब बिना गट्टे के होगा तो फिर मैं अब इसकी वीडियो तो नहीं डालूँगी। अब मैं आपको जो silk Painting की वीडियो वही दूंगी जो मैं पूरा प्रॉपर आपको और भी अच्छे से समझा सकूं, क्योंकि silk Painting एक दिन में नहीं आता। इसकी इतने इतने फ़ीस जो लोग ले रहे हैं ना, वो इसीलिए ले रहे हैं कि इसमें आपकी प्रैक्टिस चाहिए, आपका जो इसमें स्किल चाहिए और आपकी पेशेंस चाहिए। एक दिन में कुछ भी नहीं होता, ना ही कुछ आता है। तो हमें उसी के अकॉर्डिंगली हमारे कलर को, हमारे वर्क को फास्ट करना होता है और उसी के अकॉर्डिंगली हम अपना जो है डिज़ाइन सेलेक्ट करते हैं और बनाते हैं, प्लेसमेंट सेलेक्ट करते हैं। तो ये देखिए इस तरह से हमारी जो पेंटिंग है वो कंप्लीट हो गई है। और इसमें अब हम और क्या करेंगे, मैं आपको अच्छे से दिखा रही हूँ। देखिए डिज़ाइन नीचे था तो शायद समझ में कम आया भी हो, तो मैं इसको अच्छे से आपको अलग-अलग तरह से करके दिखाऊंगी। और जो ग्रीन है उसको तो हम एक एक टोन और डार्क करेंगे, क्योंकि डार्केस्ट लीफ बहुत अच्छे लगते हैं और डार्केस्ट लीफ ही इस ग्रीन कलर पर दिखाई देंगे। तो एक, एक और लेयर मैं जो है येलो की ट्राई कर रही हूँ ताकि ये थोड़ा और विजिबल हो जाए, क्योंकि इसमें विजिबिलिटी येलो कलर की बहुत कम है। लेकिन फिर भी ये डिज़ाइन पता नहीं क्यों मुझे भी अच्छा लग रहा है यहाँ पर बना हुआ। और इसी तरह से जो है वर्क को हम अपने आगे बढ़ाते जाएंगे। तो इसमें हमें वही पैटर्न करना है, आप जो पहले ही लेवेंडर कलर की साड़ी में देखा था पैटर्न वही है, बट फ्लावर्स चेंज है, साइज़ चेंज है फ्लावर्स का, बस यही है। और इसका जो आउटकम है, इसका जो लुक है वो मैं आपको फाइनल होने के बाद शेयर करूँगी। फिर आप बताइएगा मैंने जो वो ये वर्क है वो कैसे किया, किससे किया। तो अब इसका जो हमारा काम है वो चल रहा है। जब तक ये काम होगा और मैं आपको तब तक और वीडियोस जो दूंगी अलग-अलग टॉपिक पर, आप ही बताइएगा कि आपको क्या सीखना है, क्या आप देखना चाहते हैं। सो, इस तरह से जो है हमारा वर्क कंप्लीट होता है। बताइएगा ज़रूर वीडियो आपको कैसी लगी, कैसा आपका रिस्पॉन्स है और समझ में आया या नहीं आया, या फिर कहीं कुछ दिक्कत आई तो प्लीज़ बी क्लियर और बिल्कुल भी हेजिटेशन मत रखिएगा और जो आपको पूछना है क्लियरली आप पूछ सकते हैं।
ऑलवेज़ मैं आपको रिप्लाई करूँगी और आपकी क्वेरी को सॉल्व करूँगी। और इसी तरह से जो है मेरा साथ बनाए रखिए, art factory PD का साथ बनाए रखिए। बहुत सारी fabric पेंटिंग्स आपको फ्री में सीखनी है ना, तो आप मेरे साथ जुड़े रहिए। वीडियो को बहुत सारा लाइक भी किया कीजिए फ्रेंड्स, क्योंकि लाइक करने में आप लोग बहुत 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 कंजूसी करते हैं, पता नहीं क्यों। और अगर आपको लाइक ऐसा कुछ लगे कि और कुछ ऐड होना चाहिए था तो वो भी मुझे बेझिझक बताया कीजिए, क्योंकि मैं सजेशंस का हमेशा इंतज़ार करती हूँ। और फ्रेंड्स, मेरे पापा हमेशा कहते थे कि आलोचनाएँ मनुष्य को और भी स्ट्रॉन्ग और बहुत प्योर बनाती हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको ऐसा कुछ कमी लगे तो भी मुझे बताइएगा ज़रूर, उसको मैं सुधारूंगी। हो सकता है आप लोगों की हेल्प से और भी कुछ अच्छा आउटकम निकल कर आए। तो ये तो वीडियो रही हमारे silk painting की, तो इसका क्लोज लुक आप देखिए। और ये तो है आप हमारा वेट लुक इसका, और आफ्टर that ये कंप्लीट हो जाएगा, फिर मैं वीडियो शेयर करूँगी। सो fabric painting में बिज़नेस सीखना चाहते हैं तो लेफ़्ट साइड में क्लिक कीजिए, और fabric painting सीखना चाहते हैं तो राइट साइड में क्लिक कीजिए। क्लिक ज़रूर कीजिएगा, आपके लिए सब कुछ हेल्पफुल।